The double integral this is equal to what. तो ये जो double integral यहाँ पर गिवन है इसका वैल्यू क्या होगा, डबल definiteintegral, ये हमें फाइंड आउट करना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो इंटीग्रांड फंक्शन है उसमें क्या इन्वॉल्व है, इंटीग्रांड फंक्शन में इन्वॉल्व है x square e raise to the power x y, x square e raise to the power x y. तो इसको अगर अब मैं फर्स्ट फंक्शन और इसको सेकंड फंक्शन भी मानूं तो इसमें integration बाय पार्ट्स अप्लाई कर सकते हैं हम, लेकिन वो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है। और ये जब हम हायर मैथमेटिक्स पढ़ते हैं, मीनिंग अंडर ग्रेजुएट से ऊपर, तो वहाँ पर एक कॉन्सेप्ट हम पढ़ते हैं change of order, change of order. और change of order से uh, ये जो क्वेश्चन है ये बहुत ही सिंपल हो जाता है। uh, क्यों सिंपल हो जाता है? क्योंकि जो इंटीग्रांड फंक्शन है x square e raise to the power x y, तो यहाँ पर ये सबसे पहले जो किया गया है ये dx के यानी कि x के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट किया गया है। आप यहाँ पर देख भी सकते हैं इसकी जो लिमिट है y, lower limit y है और अपर लिमिट वन है। तो जो वेरिएबल इन्वॉल्व होता है, यहाँ पर y involve है, तो ये जो लिमिट होगा ये x का होगा, यानी कि x equal to Y, यानी कि फर्स्ट x के रेस्पेक्ट में यहाँ पर इंटीग्रेट किया गया है, या यहाँ से भी आप इसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो अगर मैं इस अगर मैं इसको x के रेस्पेक्ट में शुरुआत में करूंगा तो इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स और पता नहीं क्या क्या होगा, क्योंकि कोई भी यहाँ पर सब्सटीट्यूट नहीं कर सकता मैं, सब्सटीट्यूशन मेथड यहाँ पर एप्लीकेबल नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर e raise to the power x है और यहाँ पर एक्स स्क्वायर है। तो उससे बचने के लिए मैं इसका ऑर्डर ऑफ इंटीग्रेशन चेंज कर देता हूँ। तो ऑर्डर ऑफ इंटीग्रेशन जब मैं चेंज करूंगा तो ये जो फंक्शन है x square e raise to the power x y, जब मैं इसको y के रेस्पेक्ट में करूंगा तो ये ये मैं कांस्टेंट ट्रीट कर लूंगा, x को मैं कांस्टेंट ट्रीट करूंगा और y को मैं एज ए वेरिएबल ट्रीट करूंगा, तो मुझे यहाँ पर इसका इजीली मिल जाएगा इंटीग्रेशन। तो मैं वही करता हूँ, यहाँ पर इसका ऑर्डर ऑफ इंटीग्रेशन चेंज कर देता हूँ। और ऑर्डर ऑफ इंटीग्रेशन चेंज करने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए होता है डोमेन ऑफ इंटीग्रेशन। तो यहाँ पर अगर ये एक्स वाई लाइन है तो जो आपकी लोअर लिमिट थी वो थी x equal to Y से x equal to one, ये दोनों मैं सबसे पहले करता हूँ। तो ये x equal to Y ये वाली लाइन हो गई, और x equal to one suppose करो ये हो गया x equal to one, और फिर y very कर रहा है जीरो से वन, यानी कि इतना ये जो मेरा है ये मेरा रीजन है जिसको मैंने बोला था डोमेन ऑफ इंटीग्रेशन, यानी कि ये जो फंक्शन है इंटीग्रांड फंक्शन इसको इस रीजन पर इंटीग्रेट करना है, यानी कि ये है हमारा डोमेन ऑफ इंटीग्रेशन।
तो अब अगर मुझे इसका ऑर्डर चेंज करना है तो y के रेस्पेक्ट में करना है, यानी कि मुझे एक स्ट्रिप इस तरह से कंसिडर करनी होगी। तो ये इसकी जो हाइट है आप देख सकते हैं कहाँ से वेरी कर रही है, यानी कि y equal to zero से और y equal to x, यानी कि जो y की लिमिट है y very कर रहा है जीरो से x, और यहाँ पर x जो वेरी करेगा वो जीरो से वन और जो x होगा वो वेरी करेगा जीरो टू वन। तो मुझको इसकी लिमिट्स मिल गई हैं और अब मुझे कुछ नहीं करना, सिर्फ लिखना है। तो सबसे पहले x का जीरो से वन और ये हो गया जीरो टू एक्स, और यहाँ पर था x square e raise to the power x y d y d x. अब मैंने इसका ऑर्डर ऑफ integration चेंज कर दिया है। ऑर्डर ऑफ integration चेंज करते वक्त आप ये याद रखें कि सिर्फ डी एक्स डी वाई को ऐसा नहीं कि बस इसी को पलट दिया और हो गया, उसकी लिमिट्स का मेन कॉन्सेप्ट होता है ऑर्डर ऑफ integration में। तो यहाँ पर जैसे मैंने चेंज किया, अब ये dy के रेस्पेक्ट में करूंगा तो जैसे कि मैं पहले बता चुका चुका था कि इसको मैं ट्रीट करूंगा एज ए कांस्टेंट। तो यहाँ पर ये क्या है, e raise to the power x y, यानी कि ये किस टाइप का है, e raise to the power y, और मुझे dy के ही रेस्पेक्ट y के रेस्पेक्ट में इसको इंटीग्रेट करना है। तो ये x जो कॉफिस एज ए कॉफिशिएंट ट्रीट करूंगा तो ये नीचे आ जाएगा। तो ये क्या होगा, x square e raise to the power x y upon x, और इसकी जो लिमिट है वो जीरो टू एक्स है, और जो ये यहाँ से पूरा फाइनल रिजल्ट आएगा ये होगा zero to one d x, x के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट। यहाँ पर हम जो आया था उसके अपर और लोअर लिमिट पुट कर देते हैं। तो ये था zero to one x square, या यहाँ से x से इसको एक x cancel out कर दीजिए तो यहाँ पर x बचेगा, और ये हो जाएगा e raise to the power x square और माइनस, जब मैं यहाँ पर y की जगह जीरो पुट करूंगा तो e raise to the power zero यानी कि वन डी एक्स। और इस x में x के हेल्प से मैं यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटिविटी अप्लाई कर देता हूँ, तो ये हो जाएगा by distributive law x e raise to the power x square minus x d x. अभी तक हमने जो किया यहाँ पर ये वर्कआउट किया और ये हमारा हो चुका है यहाँ तक। अब मुझे सिर्फ इसको x के रेस्पेक्ट में करना है, तो ये जो integration है यानी कि इंटीग्रल ऑपरेटर, इसको एक तरह से मैं डिस्ट्रीब्यूट करा देता हूँ। तो ये क्या मिलेगा मुझे, zero to one x e raise to the power x square d x minus zero to one x d x, ये मुझको मिलता है। तो यहाँ से क्या रिजल्ट मिलेगा मुझे, एक्स स्क्वायर अपॉन टू, और इसकी लिमिट होगी जीरो टू वन। और यहाँ से अब मुझे क्या करना है, एक्स स्क्वायर को यहाँ पर जो ये फंक्शन है एक्स स्क्वायर, इसको मैं टी मान लूंगा, तो इसका जो डेरिवेटिव है यानी कि टू एक्स, टू तो एडजस्ट कर ही लेंगे, यानी कि x यहाँ पर आ, पहले से ही मौजूद है, तो इसको मैं यहाँ पर सब्सटीट्यूशन मेथड अप्लाई अप्लाई कर रहा हूँ। तो ये हाफ मैंने आउटसाइड लिखा और ये इसका डेरिवेटिव मौजूद, तो यहाँ पर ये हो जाएगा e raise to the power x square और इसकी जो लिमिट थी वो जीरो टू वन। तो यहाँ से ये मुझे इसका फर्दर सिंप्लीफाइड फॉर्म मिला। अब मुझे इसको सॉल्व करना है, तो हाफ मैं वन पुट करूंगा तो यहाँ पर क्या मिलेगा e, और जब मैं जीरो पुट करूंगा तो ये यहाँ से मिलेगा वन, और जब मैं यहाँ पर वन पुट करूंगा तो ये मुझको मिलेगा हाफ। तो फाइनली अगर मैं हाफ को आउटसाइड ले लेता हूँ तो ये मुझको मिलेगा e minus one minus one, it means half of e minus two. जैसे कि न्यूमेरिकल आंसर टाइप था तो यहाँ पर e का आप वैल्यू सब्सटीट्यूट कर सकते हैं जो कि आपका वैल्यू होता है, और फाइनली आपको यहाँ से एक रिजल्ट मिल जाएगा। तो ये जो आपका क्वेश्चन था ये न्यूमेरिकल आंसर टाइप यानी कि नेट टाइप का था, और नेट टाइप के जो क्वेश्चन है वो आपसे जैम और गेट में स्पेशली पूछे जाते हैं। और जितने भी और भी एग्जाम हैं रिलेटिव एग्जाम, चाहे वो आपका पीएचडी का हो, पीएचडी एंट्रेंस का हो, या आपके आईएसआई वगैरह का हो, इस टाइप के मिसलिनियस प्रॉब्लम में आपसे हमेशा पूछा जाता है, क्योंकि मिसलिनियस प्रॉब्लम का आपका कोई सिलेबस डिफाइन नहीं होता है, तो इसको इस कॉन्सेप्ट से अक्सर क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो इस पर आप थोड़ी सी पकड़ बना के रखें।